ओके सो भाई साहब आज बहुत सारी एकदम गर्मा गर्म tech news लेके आया हूँ आप लोग के लिए। इधर पे आईफोन्स की भी न्यूज़ है, इधर पे सैमसंग की भी न्यूज़ है, इधर पे हमको आईकू की बहुत तगड़ी वाली न्यूज़ है। सो चलो बात करते हैं भाई एक एक करके सबके बारे में। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is the episode number 199 of TTS Tech News. So let's begin. Guys TTS का मतलब ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे में बहुत ही छोटे मैनर में आप लोगों को tech news देता हूं। तो अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखोगे तो भाई ये तीन दिन आपको तगड़ी वाली tech news मिलने लगेंगी। With that let's start our tech news with the other category. तो Other कैटेगरी में सबसे पहली न्यूज तो ये है, उसने क्लैरिफाई किया कि भाई अगर आपको कोई भी ऐसा ईमेल आ रहा है जिसपे आपको रिव्यू करने का पैसा दिया जा रहा है कोई भी प्रोडक्ट को, तो वो प्रोबेबली फेक है। हम ऐसा कोई ईमेल वगैरह नहीं कर रहे, कोई भी लिंक विंक पे क्लिक मत करो, नहीं तो आपका डेटा चल देगा। <laughs> तो ये है। बाकी बीजीएमआई वाले जो है उन लोग ने वार्निंग दिया है और बहुत सारे लोगों को पॉपअप दे रहा है अगर आपने कुछ भी गलत तरीके से अपने फोन में बीजीएमआई डाउनलोड किया है, रूट किया है अपना फोन, या फिर आपने हैक किया है। बेसिकली हैकर लोग के लिए है। बहुत सारे हैकर लोग बहुत दिमाग खराब करके रखे थे इसकी वजह से, और बहुत सारे हैकर लोग की आईडी भी बैन हो चुकी है। तो ये चीज है। बाकी फेसबुक के बारे में एक कंट्रोवर्सी फिर से बारे, भाई फेसबुक बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल कंपनी बन चुकी है। अभी ऐसा सुनने में आ रहा है कि इंस्टाग्राम की एक स्टडी में ये मालूम पड़ा था कि जो इंस्टाग्राम एप्लीकेशन है ये टीन्स लोग के लिए बहुत ज्यादा टॉक्सिक है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, उनकी सेल्फ इमेज, उनको मतलब ओवरऑल डिप्रेशन की तरफ घसीटता है। ये फेसबुक को पहले से पता था, उसके बावजूद उन लोगों ने उसके लिए कुछ नहीं किया और ना ही कुछ किसी को बोला, which is insane भाई। सो ये चीज है। तो अगर आपके बच्चे लोग इंस्टाग्राम वगैरह चलाते हैं, आप देख रहे हो, तो सर प्लीज रिक्वेस्ट है थोड़ा सा मॉडरेट कीजिए, ज्यादा जरूरी है सब चीजें। बाकी उसके बाद अगर अच्छी खबर की बात करूँ तो जो अपने इलॉन भाई की कंपनी है स्पेस एक्स, उन्होंने फिर से एक मजबूत वाला काम किया है। चार नॉर्मल सिविलियंस को जो एस्ट्रोनॉट नहीं है उन लोग को स्पेस में भेजा है भाई, इंस्पिरेशन फोर करके इन लोग का जो नया मिशन था उसमें तगड़ी चीज है। फाल्कन नाइन रॉकेट था एंड जो क्रू ड्रैगन इन लोग का पूरा एकदम बड़ा वाला वो कंटेनर है जिसके अंदर बैठ के जाता है, उसका नाम मेरे को नहीं मालूम, उसके अंदर बैठ के भेजा है भाई। बहुत तगड़ा, मतलब इन लोग ने तीन दिन तक के भी वो ऑर्बिट करेगा उसके बाद आएगा। एंड ये कुछ फंड रेजिंग वगैरह से भी रिलेटेड है, तो काफी सही इधर पे इनिशिएटिव लिया जा रहा है इलॉन मस्क के थ्रू। अब उन लोग तीन दिन रात जब नीचे आएंगे तब उसके बाद सारी चीजें हमको शायद प्रॉपरली देखने को मिले। बाकी इमेजेस वगैरह तो आ ही रही है। बाकी ये थी मेन मेन Other कैटेगरी की न्यूज। अब हम लोग स्मार्टफोन की तरफ बढ़े तो भाई यहाँ पर बहुत तगड़ी तगड़ी न्यूज है। सबसे पहले तो हम लोग बात करते हैं एप्पल की। भाई एप्पल ने अपने इवेंट में बहुत सारी चीजें लॉन्च कर दी। स्मार्टफोन में iPhone 13, 13 Pro, 13 Pro Max and iPhone 13 mini, ये चार फोन लॉन्च किए। मैंने प्रॉपर एक डिटेल्ड वीडियो बनाया, इधर I card में लिंक है तो आप लोग देख सकते हो। लेकिन अगर मैं शॉर्ट में बताऊं तो भाई इसके अंदर ए फिफ्टीन चिपसेट है। इस बार फर्स्ट टाइम चिपसेट दोनों में अलग है, प्रो सीरीज में और नॉर्मल सीरीज में। नॉर्मल सीरीज में चार कोर का जीपीयू है, प्रो सीरीज में पांच कोर का जीपीयू है। एंड कैमरा वगैरह में बहुत सारे इंप्रूवमेंट है, बड़ा सेंसर दिया हुआ है और जो सेंसर शिफ्ट की टेक्नोलॉजी थी वो इस बार आईफोन 13 एंड 13 मिनी में भी आ चुकी है। एंड नॉच ट्वेंटी परसेंट छोटी हो गई है। डिस्प्ले का ब्राइटनेस जो थर्टीन वाला है उसका थोड़ा सा ब्राइटनेस बढ़ गया है। बैटरी वगैरह थोड़ा सा इंप्रूव कर दी गई है। प्राइसिंग वगैरह भी काफी अच्छी है। एंड सारे आईफोन्स का अब बेस वेरिएंट वन ट्वेंटी एट जीबी है। प्राइसिंग की बात करो तो थर्टीन मिनी है वो सत्तर हजार का है, जो नॉर्मल थर्टीन है वो अस्सी हजार का है। आईफोन थर्टीन प्रो जो है वो एक लाख बीस हजार का है। प्रो मैक्स जो है वो एक लाख तीस हजार का है। एंड उसमें एक वन टेराबाइट वाला वेरिएंट भी है। iPhone thirteen pro max one lakh eighty thousand का है भाई। उसके लिए आपको दोनों किडनियां देनी पड़ेंगी, एक से काम नहीं चलने वाला, ऐसा हो गया।
बाकी भाई जब ये थर्टीन सीरीज लॉन्च हुई तो आईफोन 12 की भी प्राइसिंग नीचे आ गई। तो अब ये भाई बहुत तगड़ा टाइमिंग है आईफोन 12 की सीरीज में से कोई भी फोन लेने का, क्योंकि भाई अभी फिलहाल आईफोन 12 जो है वो लगभग सिक्सटी फाइव थाउजेंड से स्टार्ट हो रहा है, तो ये काफी अच्छी चीज है सिक्सटी फाइव से भी कम प्राइस में, और ऑफर वगैरह लगाओगे तो और कम में मिल जाएगा। तो भाई बहुत तगड़ा है, अगर आपको आईफोन 12 सीरीज देखना है तो आप देख सकते हो। बाकी उसके बाद Xiaomi ने भी बहुत सारे फोन लॉन्च कर दिए, Xiaomi 11T, 11T Pro, उसके बाद Xiaomi 11 Lite NE, इतना बड़े नाम वाला भी फोन एक लॉन्च हुआ है। है फोन तीनों अच्छे से, बेसिकली ग्लोबल मार्केट में इन लोग ने ये सारे फोन लॉन्च किए हैं। अब इंडिया में लॉन्च करते हैं तो उसके बारे में हम बात करते हैं, बाकी आने वाले तो हैं इंडिया में, ये चीज है। बाकी एक कंफर्मेशन ये भी आ गया कि Samsung Galaxy M52 5G जो है इसके अंदर वन ट्वेंटी हर्ट्ज एमोलेड डिस्प्ले हो सकता है, क्योंकि डबल एक्स स्मूथ बोला है उन लोग ने सैमसंग ने, एंड जो डेट है वो 19 की, तो आज 16 तारीख है, मतलब दो तीन दिन के अंदर ये फोन आने वाला है। एंड ये फोन से मुझे कुछ ज्यादा ही उम्मीदें हैं, लेट्स सी भाई सैमसंग डिसअपॉइंट ना करे तो अच्छी बात है। बाकी उसके बाद अगर बात करूँ तो रियलमी ने Realme C25Y इसको लॉन्च कर दिया है। वाई मतलब क्यों लॉन्च किया मेरे को समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि भाई इसके अंदर भी यूनिसॉक टी सिक्स वन जीरो का प्रोसेसर है, काफी अच्छा प्रोसेसर है भाई, लेकिन एच डी प्लस की डिस्प्ले है, पचास मेगापिक्सल का कैमरा है बस, और मतलब मेरे को कुछ ऐसा ज्यादा खास नहीं। पांच हजार एमएच बैटरी, अठारह वाट का चार्जर, प्राइसिंग बारह हजार रुपए है, विच इज क्रेजी. जब हमारे को इससे सस्ते प्राइस में इससे अच्छे अच्छे फोन मिल रही है तो क्यों लेने का, मेरे को समझ में नहीं आ रहा। इन लोग ने बोला भी था कि आपको रिव्यू करना है तो बोलो, मतलब जब अच्छे फोन लॉन्च करते जैसे रियलमी एक्स सेवन मैक्स हो गया, ये सब लॉन्च किए थे तब नहीं पूछे, रियलमी पैड लॉन्च किया तभी भी नहीं पूछा। जब अच्छा फोन लॉन्च नहीं करते ना तब मेरे को पूछते भाई रिव्यू करना है, मैंने तो बोला नहीं भाई अच्छा फोन रहेगा तो भेजो, रियलमी पैड वगैरह रहेगा तो भेजो। वैसे उन लोगों ने तो बोला है पता नहीं, लेकिन भाई मैंने रियलमी पैड को ऑर्डर कर दिया है, कुछ ही टाइम में आपको मिलने वाला है, तो स्टे ट्यून्ड रहो। बाकी उसके बाद अगर बात करूं तो ColorOS 12 के बारे में भी खबरें आ रही है कि भाई इसका जो अर्ली बर्ड प्रोग्राम है वो चालू हो गया है। कुछ वन प्लस के डिवाइस एंड कुछ ओप्पो के डिवाइसेस में चाइना में लोग यूज कर सकते हैं। बाकी उसके बाद अगर बात करूं तो iQOO Z5 की कंफर्मेशन आ रही है कि भाई iQOO Z5 जो है वो ट्वेंटी थर्ड सितंबर को लॉन्च होने वाला है। एंड इसके अंदर हमको डेफिनेट चीज ये खबर आ चुकी है कि भाई seven seventy eight G processor, L P D D R five का रैम है एंड यूएफएस 3.1 का स्टोरेज देखने को मिलने वाला है, विच इज क्रेजी भाई। एंड वन ट्वेंटी हर्ट्ज की डिस्प्ले देखने को मिलेगी with two forty hertz touch response rate. But उन लोग ने कहीं पे ये नहीं बोला कि एमोलेड है, that means most probably IPS हो सकता है, which is going to be the biggest disappointment. But अगर प्राइसिंग बीस के आसपास तो मुश्किल ही है, उसके थोड़ा ऊपर ही जाएगा, बट देखते भाई क्या प्राइस पे लॉन्च करता है, क्योंकि भाई पच्चीस के आसपास तो मैंने सुना है एम फिफ्टी टू भी लॉन्च हो रहा है, तो अभी देखते क्या करते हैं लोग। बाकी उसके बाद अगर बात करूं तो रियलमी का एक बहुत तगड़ा फ्लैगशिप फोन सुनने में आ रहा लॉन्च होने वाला है, जिसके अंदर टू के डिस्प्ले होने वाला है and hundred and twenty five watt की फास्ट चार्जिंग होने वाली है। ओके लॉन्च होने तो फिर देखते हैं। बाकी रियलमी का Realme GT Neo 2 उसके बारे में सब खबर ऑलमोस्ट बाहर आ गई है भाई। पांच हजार M H battery, sixty five watt का charger, Snapdragon eight seventy processor, one twenty H display and colour जो ग्रीन वाला है बहुत तगड़ा दिख रहा है। What do you think, let me know. बाकी उसके बाद अगर बात करूं तो पोको का एक और फोन ये दिवाली से पहले लॉन्च हो सकता है, तो स्टे ट्यून्ड रहो। बाकी यही थी मेन मेन स्मार्टफोन की न्यूज। अब हम लोग गैजेट्स की तरफ बढ़े, वही यहाँ पर भी तगड़ी तगड़ी न्यूज है। सबसे पहले तो हम लोग आईपैड की बात करते हैं। एप्पल के इवेंट में iPad 9th generation launch हुआ है, जिसके अंदर ए थर्टीन बायोनिक चिपसेट है एंड फ्रंट में ट्वेल्व मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर दिया हुआ है, जिससे बेसिकली जो सेंटर स्टेज वाला फीचर है वो एनेबल हो जाएगा। बाकी सारी चीजें आईपैड 8 की तरह ही हैं, लेकिन प्राइसिंग बहुत अच्छी है इस बार। Sixty four GB internal storage वाला बेस वेरिएंट है जो थर्टी वन थाउजेंड का है, तो ये प्राइस में काफी अच्छा टैबलेट और काफी ज्यादा पावरफुल है भाई। मतलब ए थर्टीन चिपसेट है वो आलू चालू प्रोसेसर नहीं है भाई। बाकी iPad Mini 6 भी लॉन्च कर दिया, इसके अंदर ए फिफ्टीन चिपसेट है। पूरा जो आईपैड एयर है उसका पूरा डिजाइन को श्रिंक करके एट पॉइंट थ्री इंच के डिस्प्ले के साथ में लॉन्च किया, बहुत तगड़ा है। एप्पल पेंसिल 2 का सपोर्ट है, यूएसबी टाइप सी पोर्ट दिया हुआ है। प्राइसिंग फोर्टी सिक्स थाउज़ेंड से स्टार्ट है। प्राइसिंग थोड़ी सी ज़्यादा है बट मस्त टैबलेट है। अगर आप लोग को चाहिए तो भाई बताना, मैं इसका भी शायद से रिव्यू करूँ but I am not sure about it अगर आप लोग का डिमांड रहेगा तो फिर देखेंगे। बाकी एप्पल का वॉच सेवन उन लोग ने अनाउंस किया, वो लॉन्च नहीं किया भाई। फोर हंड्रेड डॉलर का यूएस में लॉन्च होगा, लेकिन अभी थोड़ा टाइम है लेटर दिस ईयर उन लोग ने बोला है, जब लॉन्च होता है तब देखा जाएगा भाई। उसमें ज़्यादा चेंजेस तो किए नहीं, जो एप्पल वॉच सीरीज़ सिक्स थी सेम टू सेम प्रोसेसर वगैरह सब सेम है, खाली डिस्प्ले के जो बेजल थे वो थोड़े कम कर दिए हैं और थोड़ा क्रैक रेजिस्टेंस ग्लास दे दिए हैं तो ठीक है भाई। शायद से I am not sure but शायद से ये वाली घड़ी मैं मंगाऊं जब लॉन्च होता है तब। बाकी उसके बाद एक बात करूँ तो रियलमी ने अपना Realme Band 2 लॉन्च कर दिया है। मलेशिया में कुछ ढाई हज़ार के आसपास इंडियन की प्राइसिंग अगर डायरेक्ट कन्वर्ट करूँ तो है मतलब थोड़ा लंबा सा है ऑनर बैंड था उसके टाइप का दिख रहा है। देखो इंडिया में लॉन्च होता तो फिर देखा जाएगा। बाकी <laughs> डीजो ने डीजो वॉच लॉन्च कर दी है एंड डीजो वॉच प्रो लॉन्च कर दिया है, जो बेसिकली ये जो रियलमी वॉच टू है ना और जो रियलमी वॉच टू प्रो है, इसका एक same to same basically rebranded version इन लोगों ने लॉन्च कर दिया। थोड़ा सा सस्ता प्राइस है पैंतीस सौ का है। बाय the way इसका रिव्यू क्या है? बहुत अच्छी लगी मेरे को ये वॉच आई कार्ड में लिंक अगर आपको देखना तो देख लो। बाकी ये थी मेन मेन गैजेट्स की न्यूज़ अब हम लोग पीसी वर्ल्ड में बढ़े तो भाई यहाँ पर सबसे खतरनाक खबर तो रेडमी की तरफ़ से आ रही है। अब मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था कि रेडमी की जी गेमिंग सीरीज़ में कुछ लैपटॉप आने वाला है। अब उसकी खबर ये आ रही है कि भाई जो रेडमी जी लैपटॉप होने वाला है, इसके अंदर हमको राइजन का 5000 सीरीज़ वाला processor with RTX 3060 graphic card भाई साहब, क्या ही तगड़ा स्पेक्स होने वाला है। अब इन लोग अगर अच्छे प्राइस में इसको इंडिया में भी लेके आते हैं तो मज़ा आएगा भाई। एक तगड़ा गेमिंग लैपटॉप का कंपटीशन आ सकता है। बट लेट्स सी भाई लॉन्च करते हैं, फिर देखा जाएगा। बाकी नोकिया की तरफ़ से भी ऐसा सुनने में आ रहा है कि लैपटॉप आ रहा है विंडोज़ इलेवन बेस ठीक है भाई, आने तो फिर देखते हैं। बाकी ये थी आज की न्यूज़ I know बहुत सारी न्यूज़ थी और बहुत गर्मा गर्म न्यूज़ थी। आई होप आपको पसंद आएगी भाई। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। And thank you so much for watching this video guys bye.